राधे राधे जी, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे एकदम। तो जी आज है दिन शनिवार और सुबह के इस वक्त करीबन ग्यारह, साढ़े ग्यारह बज रहे हैं, ग्यारह बज रहे हैं, साढ़े दस, ग्यारह के करीब हो रहे हैं और मैं नहा धोकर हो गई हूँ फ्री और बस अब हम जाएंगे किचन में, सबको खाना वगैरह बना के खिलाएंगे और उससे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं 32 बार फॉर्मूले के ऊपर कि मतलब हमने उसे क्यों यूज़ किया और उससे हमें कितना आराम है। तो मेरा यूज़ करने का सबसे बड़ा रीज़न था कि मेरे एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है बहुत ज़्यादा, रहती थी। जब से मैंने उसे यूज़ किया है तब से मुझे ये, ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है। तो बस मेरा रीज़न यही था क्योंकि मुझे लिवर की दिक्कत है इसलिए, और कहते हैं ना कि लिवर पे ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना चाहिए, इसीलिए फिर मैंने कहा चलो यूज़ कर लेते हैं। और मेरी फ्रेंड्स वगैरह भी काफ़ी कर रही हैं तो उन लोगों ने भी बताया कि मतलब इसमें आराम मिलता है, तो फिर मैंने कहा चलो फिर तो मुझे ज़रूर करना चाहिए क्योंकि मुझे तो करीबन छः छः साल हो गई, छः साल से मुझे लिवर की दिक्कत बनी है प्रॉपर, कंटिन्यूस दवा चलती रहती है लेकिन उसके बाद भी कोई आराम नहीं। एसिडिटी की प्रॉब्लम मतलब आए दिन मुझे गैस की दवा वगैरह लेनी पड़ती है तभी जाके आराम मिल रहा था। लेकिन अभी मुझे दस दिन से कोई दवा वगैरह नहीं ले रही हूँ मैं एसिडिटी की और मुझे डेली उसमें आराम है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, मुझे इतना नहीं होता है मुझे कि मुझे दवा लेने की ज़रूरत पड़ रही है। तो मेरी वो एसिडिटी की जो दवा थी वो मैंने बिल्कुल बंद कर रखी है। और उसके साथ साथ मैंने थोड़े चेंजेस और भी किए हैं, जैसे कि मैं सुबह उठ के चाय लेती थी, वो चाय मैंने बंद कर दी है। सबसे पहले मैंने जीरा वाटर लेना शुरू किया है। किसी दिन जीरा अजवाइन का पहले ले लेती हूँ, आज मैंने मेथी और जीरे का पानी लिया था। तो मतलब चेंज कर कर के ले लेते हैं जो ड्रिंक्स वगैरह होती हैं। और फिर दोपहर के खाने के बाद भी मैं एक ग्रीन टी लेती हूँ और फिर शाम को सोने से पहले भी मैं एक ग्रीन टी लेती हूँ, मतलब खाना खाने के एक डेढ़ घंटे बाद मेरी दिन में दो ग्रीन टी हो गई हैं। तो इस तरह से मैंने मतलब अपनी लाइफ में थोड़े थोड़े चेंजेस किए हैं अपनी जो dailyroutine लाइफ है, तो उससे भी मुझे बेनिफिट मिल रहा है। पहले मैं ऐसा कुछ भी नहीं करती थी, चाय पीती थी, ग्रीन टी वगैरह नहीं, और सुबह सिंपल पानी पीती थी, जीरा वाटर या मेथी का पानी ऐसा कुछ नहीं लेती थी। बस इन चीज़ों से भी बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। तो और 32बार formula तो कमाल कर ही रहा है, उससे तो मुझे बहुत ज़्यादा आराम है। तो बस इतना ही था और बाकी जो आगे जितनी भी मुझे आराम मिलता जाएगा उसके साथ साथ मैं बात करती रहूँगी और आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी 32बार फॉर्मूले के बारे में। तो चलिए अब हम फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और घर के काम शुरू करते हैं। तो चलिए अब चलते हैं फटाफट से किचन में। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट अब किचन में चलते हैं। तो जी किचन में हम आ गए हैं और किचन में ना मैंने दाल बनाई थी यहाँ पर और कढ़ाई में बनाई है मैंने शिमला मिर्च आलू की सब्जी। तो मैंने कढ़ाई में इसलिए रखी थी क्योंकि ठंड है ना, तो ठंड में ज़रा सी देर में सब कुछ ठंडा हो जाता है, तो साथ के साथ गर्म तब भी कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने पीने का पानी रख दिया है गर्म करने के लिए, क्योंकि सबको खाना देंगे ना तो साथ में पानी भी देना है। और सर्दियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि ठंडा पानी कोई भी नहीं पसंद करता, हम भी नहीं पीते बिल्कुल भी, सभी लोग गर्म पानी पीते हैं। तो खाना खाने से पहले मैंने कहा एक बॉटल भर के रख देते हैं जिससे कि सबको साथ के साथ पानी देते जाएँ।
गरम करके। और मैंने बाबा जी को और इनको सबको खाना दे दिया था और अब थोड़ा सा खाना और बनाना बाकी है तो बस वही बनाकर उसके बाद फिर खुद भी खाएंगे, किचन वगैरह भी साथ के साथ साफ़ करेंगे। और सुबह ना, आज सुबह से हमारे यहाँ लाइट नहीं आई तो मैंने ना ये बर्तन तो रात के पानी से साफ़ कर दिए थे, लेकिन उसके बाद ना हाथों की ये हालत हो गई थी सच में कि कुछ पूछिए मत, इतना ठंडा पानी था टंकी का, क्योंकि हमारे यहाँ ना सुबह के टाइम ताज़ी पानी भर जाता है वैसे तो, लेकिन आज लाइट ही नहीं आई सुबह, इसलिए फिर टंकी में बाद से पानी भरा हुआ था, बहुत ही ज़्यादा ठंडा था। ऐसा ना सिर्फ अभी सर्दियों में दो दिन हुआ है और हालत ख़राब हो गई मेरी <laughs> बर्तन साफ़ करने के बाद, पोछे वगैरह के बाद। पोछे के लिए तो मैंने गीज़र से ले लिया था, माँ जी ने तो कहा था गीज़र से ले ली, लेकिन वही लगता है ना कि मतलब हाथ से ले लेकर बर्तन धोने की आदत नहीं है पानी, तो फिर बस के लगाया टंकी टब के नीचे, बस धो दो फटाफट से। तो बस ऐसे ही धो दिए मैंने सारे बर्तन। और सुबह सुबह भी बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, दूध के, दही के, मट्ठे के, चाय वगैरह के बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं। देख सकते हैं आप, डलिया भर के रखी हुई है और बड़े बड़े बर्तन तो मैंने और भी लगा दिए अलमारी में, लेकिन सर्दी बहुत ज़्यादा हो रखी है। और आज ना हल्की सी धूप धूप निकली निकली सी लग रही है, जैसे कि धूप निकल आएगी थोड़ी देर में। अभी तो नहीं निकली थी इस वक्त तक, करीबन बारह बजे तक तो नहीं निकली थी, लेकिन हाँ बाद में निकल आई थी एक डेढ़ बजे के करीब, अच्छी खासी धूप निकल आई थी। आज कई दिन बाद मतलब निकली है इतनी अच्छी धूप। तो माँ जी कह रही थी खाना पीना खाने के बाद थोड़ी देर छत पे चलना, थोड़ी देर धूप भी लेना ज़रूरी होता है। तो बस अब मैं यहाँ पर माँ जी को भी खाना दे दूँगी और उसके बाद फिर अपने लिए भी खाना लगाऊंगी और उसके बाद फिर खाना खा के छत पर ही जाएंगे। और हमने ना अपने लिए तो बाजरे की रोटी बनाई थी, मैंने अपने लिए और माँ जी के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक अपने लिए बाजरे की रोटी ले ली है और थोड़ी सी सब्जी और थोड़ी सी दाल ले ली है। और दाल में ना मैंने थोड़ा सा घी डाला, क्योंकि सर्दियों में ना मुझे थोड़ा सा दाल में घी डाल के अच्छा लगता है, रोटियों पे नहीं अच्छा लगता, लेकिन दाल हो ना तो उसमें तो दाल हो या फिर मेथी पालक की सब्जी हो, उसमें मुझे घी डाल के अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा घी डाला है, बहुत ज़रा सा। तो बस अब इस रोटी को ले जाएंगे, खाएंगे। और बाजरे की रोटी ना कई दिन से मतलब नहीं बनी थी, मन कर रहा था आज, तो माँ जी ने कहा बना लो, एक मैं खा लूँगी, एक तुम खा लेना। मैंने कहा चलिए ठीक है खा लेंगे, वरना माँ जी भी नहीं थी ना तो माँ जी से पीछे मैं नहीं बनाती फिर अपने लिए अकेले के लिए। और खाना पीना खाने के बाद हम फ्री हो गए थे, तो माँ जी छत पे चली गई हैं। ओम कह रहे थे मुझे भी जाना है, तो मैंने कहा पहले यहाँ से नीचे से बिस्तर वगैरह हटा दूँ, क्योंकि सुबह सुबह ना इतनी ज़्यादा सर्दी थी, तो बार बार बच्चों की वजह से एक रज़ाई तो मुझे बाहर रखनी ही पड़ती है यहाँ पर। तो फिर मैंने कहा इसे भी अब उठा कर रख देते हैं, क्योंकि अब तो सब लोग ऊपर जा रहे हैं धूप लेने के लिए, और यहाँ पर स्वेटर कैप जगह जगह पड़े ही रहते हैं, तो इन सबको हटाकर सेट करके पूरा तब जाऊँगी। और देख सकते हैं ना आप, तखत पे एक तखत पे ना साड़ियाँ रखी हुई हैं, तो ये मैंने निकाल के रखी हैं, सोचा धूप में बैठ के थोड़ी देर कुछ काम ही कर लिया जाए, क्योंकि बैठे बैठे तो फिर नींद ही आती है, लेकिन सोना नहीं है बिल्कुल भी मुझे फिर, वरना रात को नींद नहीं आती, क्योंकि रात ना बहुत लंबी होती है सर्दियों की, और अगर रात में दिन में सो जाओ ना तो फिर रात में नींद नहीं आती, और फिर सोने का टाइम भी नहीं, दो बज गए थे।
काम करते करते, पूरा काम ख़त्म करते करते दो का टाइम हो गया था। तो फिर सोचा अब यहाँ से पूरी सेटिंग करने के बाद फॉल के लिए साड़ी रखी हुई है और एक फॉल मिल गई थी घर पे ही मैचिंग की, तो मैंने कहा चलो उसमें लगा लेती हूँ। तो यहाँ से सारा फोल्ड करने के बाद ना फॉल लगाऊँगी ऊपर छत पे बैठ के। और ओम को बस जाने की जल्दी लगी थी और मुझसे कह रहे थे मम्मी ये ले आना वो ले आना। मैंने कहा मैं इतना सारा सामान कैसे लेकर आऊँगी। तो कहता है नहीं मैं आपका वेट कर रहा हूँ यहाँ पे बैठ के, आपकी थोड़ी बहुत मदद करा दूँगा। मैंने कहा चल देखते हैं फिर। और उसके सारे टॉयज़ वगैरह भर के रखूँगी। उसके टॉयज़ ना पूरे जगह जगह पूरे घर में पड़े रहते हैं। तो बस मैं यहाँ पर पहले धागे और फॉल वगैरह सब मैच करके ले जाऊँगी। एक साड़ी के लिए मिल गई थी तो उसे मैंने निकाल लिया है और जिसके लिए नहीं मिली थी उसको मैंने वापस से रख दिया पॉलीथिन में करके, उसे वापस रख दूँगी अलमारी में, क्योंकि जब पड़ी पड़ी ना फिर ख़राब हो जाती हैं। तो धागे मैच मिला के रख लूँगी, अपने साथ ले जाऊँगी ऊपर छत पे। और ओम से मैंने कहा, ओम का ना एक लिफाफा पड़ा हुआ है उसमें अपने वो पैसे इकट्ठे करके रखता है, तो मैंने कहा वो ले जा वरना ऐसे भी मैं ले लूँगी। तो फिर ले तो गया है लेकिन फिर वापस मुझी को दे देता है। कहता है मतलब रोज़ उसमें से पापा से अपने से लेगा और मुझे दे देगा डेली, उसमें दस रुपये पाँच रुपये पापा से लेना है उसे और मुझे दे देना है बाद में। तो बस अब मेरी साड़ी के धागे वगैरह सब मिल गए थे, तो अब फटाफट से छत पे चलते हैं। और बहुत अच्छी धूप निकल रही थी। मैं तो ये सोच लीजिए इस बार पहली बार धूप में जा रही हूँ सर्दियों में बैठने के लिए, क्योंकि एक तो पंद्रह बीस दिन से ही सर्दियाँ शुरू हुई हैं और उसके बाद फिर धूप में जाना होता ही नहीं है, बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिलता, ना ही धूप निकल रही है और ना ही टाइम मिलता है। माँ जी पहले से ही आ गई थी तो फिर मैंने कहा बेडशीट को सही कर लेते हैं, हम भी थोड़ी देर बैठ लेंगे। और यहाँ पर ना ये फट्ट पड़ा हुआ है, तो इसी फट्ट को ना हम लोग अपना रात को ठट्टा ढक देते हैं, क्योंकि अगर नहीं ढको तो नीचे फिर ठंडी ठंडी हवा आती है, तो इससे कवर कर देते हैं। फिर इसी पे बेडशीट बिछा के माँ जी धूप ले रही थी और मैं भी अब बैठ कर यहाँ पर लगाऊंगी फॉल। और फॉल भी ना बहुत मतलब जल्दी लग गई थी, क्योंकि बहुत सॉफ्ट कपड़ा था साड़ी का, ज़्यादा मतलब टाइट नहीं था। टाइट किनारी होती है ना साड़ी की तो फिर देर लगती है, लेकिन बहुत सॉफ्ट था इसलिए बहुत जल्दी लग गई थी फॉल, ज़्यादा देर नहीं लगी थी। मतलब हम लोग धूप में बैठे थे आधा एक घंटे के करीब, उतनी देर में ही फॉल लग के पूरी कंप्लीट हो गई थी। और यहाँ पर ओम ना अपना बैग लेकर आए थे, लेकिन कुछ भी पढ़ाई नहीं करी उसने बिल्कुल भी, कुछ ना कुछ बहाने लगाता रहा, कभी मेरे पास पेंसिल नहीं है, कभी पेन नहीं है, ये नहीं है वो नहीं है। देख सकते हैं आप बहुत सॉफ्ट किनारे की साड़ी है, देखने में लग रही थी बहुत हैवी है, लेकिन किनारी बहुत सॉफ्ट थी। बहुत जल्दी मैंने बहुत आसानी से फॉल लगा ली थी। वैसे तो नीचे नीचे ना ज़्यादातर ऐसा होता है कि माँ जी लगाती हैं, मैं बहुत ही कम लगाती हूँ। आज मैंने मतलब एक या दो बार ही लगाई होगी नीचे की तरफ तो फॉल। हमेशा ऐसा ही होता है कि माँ जी लगा देती हैं, लेकिन आज मैंने कहा चलिए आप, माँ जी की ना अभी आजकल तबीयत ठीक नहीं चल रही है, वही बीपी की दिक्कत बनी हुई है उनको, और उसकी वजह से ना बीपी ज़्यादा ही हाई हो गया था, उसकी वजह से वीकनेस भी बहुत ज़्यादा हो गई है।
अभी तो अपने पास रहेगा ना।
तो उनसे मैं ज़्यादा ऐसा कुछ काम कर पा भी नहीं रही हूँ, मैं जितना टाइम मिले उतना फिर आराम करना चाहिए। तो बस यहाँ पर हम अपनी फॉल लगा देंगे। वैसे तो मुझे अभी इस साड़ी को नहीं पहनना है, लेकिन वही था ना कि छत पे बैठे हैं तो मतलब बिना मतलब के ना मेरे से बैठा नहीं जाता। मुझे ये रहता है कि अगर कुछ काम है तो उस काम को ख़त्म कर लेना चाहिए। तो बस अब यहाँ पे मेरी फॉल लग जाएगी और उसके बाद ना आज नीचे के लिए मैं शाम के लिए भी डिनर की तैयारी कराई थी। ये देख सकते हैं आप, मैं ना शाम जब दोपहर में गई थी तब यहाँ पर सूजी भिगो कर रख गई थी, लेकिन अब ये ना मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो इसमें थोड़ा सा मैं पानी वगैरह ऐड करूँगी। उससे पहले ना इसमें मैं थोड़े दूसरे तरीके के आज चीले बनाने वाली हूँ। सूजी में ना मिर्च डालूँगी और नमक डालूँगी और थोड़ा सा डालूँगी जीरा, क्योंकि मैंने ना आज स्टफिंग के लिए कुछ भी नहीं बनाया, सिंपल चीला बनाने वाली हूँ। मैंने कहा इस तरह से भी खा लेने चाहिए। मैंने पिट्ठी वगैरह प्याज वगैरह नहीं करी थी क्योंकि प्याज हम दोनों की बंद है, मेरी भी और ठाकुर साहब की, इसलिए फिर मैंने कहा ऐसी सिंपल बनाकर देखते हैं चटनी के साथ कैसे लगेंगे खाकर। तो बस अब इसे मिक्स कर लूँगी। और सूजी ना फूल गई है इसलिए मैं, क्योंकि गर्म थोड़ा सा गुनगुने पानी में ही भिगो कर गई थी इसे, और उसके बाद फिर ये थोड़ी गाढ़ी हो गई तो अब पानी मिला लिया मैंने। पानी अभी भी मैंने हल्का सा गुनगुना ही मिलाया है क्योंकि इतना ज़्यादा ठंडा पानी आ रहा है कि बस कुछ पूछो मत सच में। तो ये देख सकते हैं अब अब ना इसकी बिल्कुल बढ़िया हो गया है, ना पतला है ना गाढ़ा है। तो बस अब इसके लिए हम चीले बनाएंगे और मैंने ना साइड में तवा भी रख दिया है गर्म होने के लिए और चाय भी बनाने के लिए रख दिया है, क्योंकि वही पाँच साढ़े पाँच का टाइम हो रहा है।
यहाँ पर है चाय और यहाँ पर मैं चीला सेकने की तैयारी कर रही हूँ और चटनी बना रही हूँ मैं।
कृष्णा ट्यूशन से आ गया था तो फिर सबको इस समय ही हमारे यहाँ भूख लगती है छोटी छोटी, क्योंकि सुबह थोड़ा जल्दी हो जाता है ना, तो और इस समय फिर खा लेते हैं तो फिर रात को कोई नहीं खाता है। तो माँ जी ने कहा मैं एक चीला सेक रही हूँ, जब तक तुम ऐसा करो चटनी और बना लो। मैंने कहा ठीक है। और अभी ना मेरे दोपहर के बर्तन रखे हुए हैं क्योंकि लाइट ना बाद बाद में आई थी जब हम छत पे चले गए थे, फिर मैंने बासे पानी से बाकी बर्तन नहीं धोए थे। मैंने कहा अभी ना शाम को ही धोऊंगी जब लाइट आ जाएगी तब। तो फिर अभी धोने का टाइम ही नहीं मिल पाया क्योंकि बच्चे आ गए तो फिर नाश्ते की तैयारी में लग गए। तो अब पहले चटनी बना के सबको नाश्ता वगैरह खिला के ना फिर इकट्ठे ही बर्तन धोऊंगी सारे, थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे लेकिन कोई नहीं, ताज़ी पानी आ गया है तो अब इतनी दिक्कत नहीं होगी। और जब बासे पानी से धोए थे ना तब तो हाथ एकदम सुन्न हो गए थे <laughs> ऐसा लग रहा था जैसे उंगलियां हैं ही नहीं क्या। <laughs> तो बस इसलिए मैं पहले चटनी बना लूँगी, उतनी देर में माँ जी एक दो चीले सेक देंगी। और ये चटनी के साथ ना आज बहुत ही अच्छे लगे थे। मैंने तो मतलब इस तरह से तो फर्स्ट टाइम बनाए थे जीरा वगैरह डाल के, खाली नमक डाल के और वैसे ही स्टफिंग के साथ ही खाते थे हमेशा। लेकिन मैंने कहा चलो कुछ ट्राई कर लेते हैं। और हल्का फुल्का खाने का मन था सबका, किसी को भी हैवी खाना खाने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि सुबह वही बाजरे वगैरह की रोटी खाई थी मैंने और माँ जी ने तो एक एक, लेकिन फिर वही ना भारी हो जाती है बाजरे की रोटी, बाकी सबकी तो हल्की होती है लेकिन बाजरे की रोटी थोड़ा भारी हो जाती है। तो इसलिए फिर कहा कि सब, कृष्णा भी बोल रहा था कि हल्का ही कुछ खा-, खाना है क्योंकि वो सुबह नाश्ता करके ही ट्यूशन चला गया था और फिर खाना उसने खाया ही नहीं था। तो अब कहता है कि मतलब कुछ अलग ही खाना है, उसका रोज़ का यही रहता है, कुछ अलग खाना है, कुछ अलग खाना है। <laughs> तो मैंने कहा चलो यही बना लेते हैं, फटाफट से यही बन जाएगा बस। तो मैंने दोपहर में इसीलिए भिगो दी थी सूजी, थोड़ा सा भीग जाती है ना तो ज-, अच्छे बनते हैं।
तो बस यहाँ पर ना मेरी चटनी बन रही है और साथ में चाय बन गई थी और चीले भी बना रही है माँ जी और काफ़ी अच्छे मतलब लग रहे थे देख खा देखने में भी और खाने में भी बहुत अच्छे बने थे आज के चीले। क्योंकि वही रहता है ना कि थोड़ा बहुत डिफरेंट डिफरेंट बनाओ तो अच्छा लगता है, कुछ नया भी करना चाहिए। एक बार को अच्छा ना बने तो भी कोई बात नहीं, कुछ नया किया ये तो है कम से कम, ऐसा तो नहीं कि मतलब कुछ करो ही ना <laughs> लेकिन ट्राई किया, बहुत अच्छे बने थे। तो बस अब यहाँ पर मैं अपना धनिया वगैरह सब काट पीट के डाल दूँगी मिक्सी में और उसे फिर ग्राइंड कर लूँगी। और इस समय ना बस ये सोच लीजिए, सबसे ज़्यादा कठिन काम लगता है बर्तन धोना सर्दियों में। और चटनी वगैरह सब मेरी, इस समय धनिया बहुत अच्छा आ रहा है, उसमें इतनी अच्छी खुशबू आती है धनिए में। और ज़रा सा डाल दो ना तो भी अच्छा लगता है, लेकिन हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा डाला जाता है, क्योंकि अच्छा भी लगता है और खुशबू भी आती है। और बच्चे वगैरह भी मेरे खा लेते हैं, बस ओम नहीं खाता धनिया डालकर, बाकी सब खा लेते हैं। तो उसके लिए मैं जब कोई अगर सब्ज़ी ऐसी हो कि वो पसंद करता है तो उसके लिए मैं नहीं डालती, उसके लिए निकाल देती हूँ अलग से। तो बस मैं पहले चटनी को ग्राइंड कर लूँगी मिक्सी में, उसके बाद फिर सबको मैं सेकती जाऊँगी, खाते जाएँगे सब लोग। और माँ जी को भी दिया बत्ती करने जाना है तो वही है ना कि शाम के काम ऐसे ही चलते रहते हैं। और हमारे यहाँ ना इस समय सर्दियों के टाइम पे शाम का खाना बहुत जल्दी हो जाता है। गर्मियों में भी जल्दी हो जाता है, लेकिन सर्दियों में थोड़ा और ही जल्दी हो जाता है। वही रहता है ना कि जल्दी जल्दी खा के फिर दूध थोड़ा लेट पीते हैं सब लोग। तो पहले खाना डाइजेस्ट हो जाता है, उसके बाद फिर दूध पी पी के सब सो जाते हैं। तो जी मैंने चटनी वगैरह पलट कर और थाली लगा ली है, देख सकते हैं आप कितने बढ़िया चीले बने हैं। और हमारे यहाँ ना दोनों साइड सेक कर ही खाना पसंद करते हैं। और इस तरह से अब मैं फटाफट से सर्व कर दूँगी और बच्चों को भी दूँगी, सबसे पहले तो बच्चों को ही दूँगी। तो ये देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है ना, और एकदम क्रंची क्रंची बने और हरी चटनी बनाई है साथ में। तो बस आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। और जब भी हल्का फुल्का खाने का मन करे ना, और बिना किसी मेहनत के तो कभी इस चीज़ को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही जल्दी और टेस्टी बन जाते हैं, चाहे उसे आप नाश्ते में खाओ, लंच में या डिनर में, कभी भी खाइए, हमेशा अच्छे लगते हैं।
तो चलिए मैं खा लेती हूँ और आप भी आ जाइए खाने पर। आई होप आप लोगों को अच्छे लगेंगे, क्योंकि कुछ भी नया करो ना तो जब तक किसी की तारीफ़ नहीं हो, कोई ना करे ना तो सुकून नहीं मिलता। लेकिन हाँ सभी को बहुत अच्छे लगे थे। तो बस अब मैंने सबको खाना पीना दे दिया था, उसके बाद अब लगे हैं बर्तन साफ़ करने के लिए और बर्तन देख सकते हैं आप बहुत सारे हो चुके हैं। तो मैं ना बर्तन साफ़ कर लेती हूँ और इसी के साथ आज की वीडियो का एंड करूँगी। तो मिलूँगी आपको अपनी अगली वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye. Radhe Radhe सभी को।